नमस्कार दोस्तो स्वागत है आप सभी का हमारी YouTube चैनल में दोस्तो जब भी आप online पैसे के transfer करते हैं या फिर NIFT या फिर RTGS करते हैं तो वहाँ पे आपको IAPC code डालना पड़ता है तो दोस्तो आज किस वड़ी में आपको यहीं बताऊँगा bankifc code.com यहां पर आप इस सर् darkness लकस में टाइप कीजिएगा यहां पर ताइप कर रहा हूँ यहां पर डेख लिजीए दोस्तों यहां पर मैं टाइप किया हूँ यहां पर मैं Bank of India का IFC code पताख करना चाहता हूँ तो यहां पर मैं इसके सामने टिक कर दे रहा हूँ इसके बाद आपको यहाँ पे फिर से estate सेलेक्ट करना होता है आप अपना estate सेलेक्ट किजेगा कि आपका वो bank किस estate में है और इसके बाद आपको यहाँ पे किलिक करके अपना district सेलेक्ट करना होता है आप अपना district select कर लिजेगा जिस district में आपका bank है आप उसे select किजेगा अब दोस्तों यहाँ पे मैं रोताश district select किया हूँ और इसके बाद यहाँ पे आपको branch select करना होता है क्योंकि रोताश में बहुत काफी branch होंगे bank of India का तो यहाँ पे आप select कर लिजेगा bank of India का branch तो यहाँ पे मैं सासा राम पे टिक करता हूँ यहाँ पे मैं सासा राम का bank of India का IFC code जानना चाहता हूँ तो दोस्तों यहाँ पे देखिए मैं जिस bank का IFC code पता करना चाहरा था वहाँ पे उसका यह address आ गया है और उसका pin code है और और भी यहाँ पे detail आपको मिल जाता है और नीचे में यहाँ पे उसका IFC code और micro code यह दोनों हमें मिल जाता है दोस्तों इस तरह से यहाँ पे आप किसी भी bank का search करके IFC code और micro code पता कर सकते हैं उमीद करता हुए छोटी से वीडियो आपके काम की होगी और आपके helpful होगी दोस्तों अगर वीडियो अच्छे लगी तेसे लाइक कीजिए share कीजिए अपने दोस्तों में वाट से Facebook ग्रूप में और इसे सिंपल सिंपल वीडियो में अपने चैनल प्लेक के आते रहत हो तो आप मारे चैनल को जुरू सस्क्राब कीजिए मिलते एक में वीडियो में तब तक क्लिपने ख्याल रखेएगा बाई